Friends, leading case discussion के इस एपिसोड में हम केस डिस्कस करेंगे Administrative Law यानी कि प्रशासनिक विधि। तो गाइज, केस डिस्कस में सबसे महत्वपूर्ण होता है केस का परिचय, reference, subject, facts of the case, judgment और लास्ट कंक्लूजन यानी कि जजमेंट या निर्णय। तो चलिए केस डिस्कस करते हैं। यह केस है A.K Krepak एपिलियंट अपीलार्थी वर्सेज भारत संघ उत्तरवादी रिस्पोंडेंट। इस केस का रेफरेंस है A I R nineteen seventy S C C four fifty seven, A I R nineteen seventy S C one fifty, जिसका सब्जेक्ट था यह वाद नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत पर आधारित है। और इस केस का फैक्ट्स ऑफ the case है, फर्स्ट, जम्मू कश्मीर राज्य के वन विभाग के अधिकारियों में से कुछ अधिकारियों का चयन भारतीय वन सेवा में भर्ती के लिए करना था। सेकंड फैक्ट है, इस हेतु एक चयन समिति का गठन किया गया था। थर्ड फैक्ट, चयन समिति के सदस्यों में नकीसबंद नामक एक व्यक्ति था जो जम्मू कश्मीर राज्य में कार्यकारी मुख्य वन संरक्षक के पद पर कार्यरत था। फोर्थ फैक्ट, नकीसबंद स्वयं भी अखिल भारतीय वन सेवा में एक अभ्यर्थी था। फिफ्थ फैक्ट, चयन समिति में अनेक अभ्यर्थियों के नाम पर विचार किया गया। उस समय नकीसबंद वहां पर उपस्थित नहीं था, लेकिन चयन समिति द्वारा जिन नामों की सिफारिश की गई थी उनमें नकीसबंद का नाम भी सम्मिलित था। सिक्स फैक्ट, इस सूची को संघ लोक सेवा आयोग को भेजा गया जिसमें नकीसबंद का नाम सबसे ऊपर था। आयोग ने उक्त सूची के आधार पर केंद्रीय सरकार को भारतीय वन सेवा के पदों पर नियुक्ति के लिए अभ्यर्थियों की सिफारिश कर दी। सेवेंथ फैक्ट, इस चयन प्रक्रिया में अनेक अभ्यर्थी अधिकारियों की नियुक्ति नहीं थी जिनके लिए सिफारिश नहीं की गई थी। एट्थ फैक्ट, ऐसे अभ्यर्थियों द्वारा चयन को चुनौती दी गई तथा तर्क दिया गया कि चयन समिति का गठन नकीसबंद की उपस्थिति के कारण अवैध है क्योंकि वह स्वयं एक अभ्यर्थी था। तो दोस्तों, इसमें निर्णय आता है, जजमेंट आता है। उच्चतम न्यायालय ने सभी तथ्यों पर विचार करते हुए निम्न तर्क प्रस्तुत किए। फर्स्ट, नकीसबंद को समिति के सदस्यों में सम्मिलित ही नहीं करना चाहिए था जबकि स्वयं उसके नाम पर विचार चल रहा था। सेकंड, न्यायालय ने यह भी कहा कि यह बताना आवश्यक नहीं है कि नकीसबंद का झुकाव तथा उसकी उपस्थिति के कारण संपूर्ण चयन समिति का झुकाव वस्तुतः अर्जीदारों के विरुद्ध दिशा में था। यह दिखाना ही पर्याप्त होगा कि तथ्यों से उनका ऐसा झुकाव होने की युक्तियुक्त संभावना स्थापित हो जाती है। थर्ड फैक्ट है, न्यायालय द्वारा यह भी तर्क दिया गया कि झुकाव का संदेह मात्र ठीक नहीं है, किंतु उसकी युक्तियुक्त संभाव्यता का निर्णय करने के मानवीय संभावनाओं और सामान्य मानवीय व्यवहार को ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि नक्कीसबंद अपनी स्थिति सुरक्षित बनाए रखने के लिए प्रतिद्वंदियों को दूर अवश्य रखेगा। फोर्थ पॉइंट, अतः चयन सूची बनाते समय उसका झुकाव याचिकाकर्ताओं के विरुद्ध ही रहा होगा। फिफ्थ पॉइंट, उपर्युक्त आधारों को ध्यान में रखते हुए न्यायालय ने चयन सूची को निरस्त कर दिया। विधि के प्रतिपादित सिद्धांत क्या हैं, इसको चलिए जानते हैं। फर्स्ट, प्रशासनिक कृत्यों में भी नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों का पालन करना आवश्यक है। सेकेंड पॉइंट, इस मामले में कहा गया कि जहां किसी विषय पर पक्षपात हो रहा है या हो सकने की संभावना व्यक्त की जा रही है, तब इस प्रकार का जजमेंट या निर्णय को निरस्त किया जा सकता है। इस वाद में नैसर्गिक न्याय सिद्धांत के क्षेत्र को विस्तृत कर दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, यह केस होता है समाप्त। और आपको यह Case Discussion कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर हमारा Case Discussion का वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.